नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. और आज मैं बात करूंगा थोड़े से हट कर एक चीज की, और मैं अपने बचपन से स्टार्ट करता हूं। जब मैं छोटा था तब हर साल हम कोई कहीं ना कहीं छुट्टी पे निकलते थे। जब भी गर्मियों की छुट्टी होती थी या दिसंबर का जो ब्रेक होता था या दिवाली दशहरा का जो छुट्टी मिलता था, हम कहीं निकल जाते थे। छोटे मोटे रोड ट्रिप होते थे तो उत्तराखंड के जो पहाड़ हैं वहाँ चले जाते थे दिल्ली से, मेरे मम्मी पापा हम लोगों को ले जाते थे, या कहीं और थोड़ा दूर चले जाते थे, शिमला चले जाते थे, कुल्लू मनाली चले जाते थे। और हर चार साल में हम कहीं और ट्रेन से निकलते थे, थोड़ा दूर। इसके चलते मैंने काफ़ी सारा साउथ इंडिया देख लिया था। जैसे मुझे याद है कि बेलूर हलेबिड का भव्य जो मंदिर है वहाँ पर, मध्यकालीन मंदिर है, गोमतेश्वर का एक बहुत ही बड़ा ऊंचा विशाल स्टैचू यानी मूर्ति, फिर बांडीपुर के जंगल, फिर मुडुमलाई का जो एलिफेंट कैंप है, या हैदरा हैदराबाद का बिल्कुल लाल आपको जो मिट्टी मिलता है, ये सब मुझे याद है उस वक्त से। और इसका कारण क्या था? इसका कारण ये था कि मेरे माता-पिता को एलटीसी मिलता था, लीव ट्रैवल कंसेशन, जो कि सिर्फ उनको नहीं सभी सरकारी कर्मचारियों को मिलता था। और इसके चलते जो लोग सरकार के लिए काम करते थे, सरकारी कर्मचारी थे एक लेवल के ज़्यादा, वो अपने परिवार को लेकर भारत दर्शन पर निकलते थे हर चार साल में। इससे एक तो परिवारों का घूमना फिरना हो जाता था, लेकिन साथ में जो टूरिज्म इंडस्ट्री है उसको भी बढ़ावा मिलती थी। इसीलिए सरकार ने ये फैसला किया था कि लोगों को एलटीसी यानी कि लीव ट्रैवल कंसेशन मिलेगा। और 80 के दशक से जो टूरिज्म इंडस्ट्री है उसको काफ़ी सारा बढ़ावा दिया गया, सरकार का फोकस बहुत ज़्यादा उस पर बढ़ा। क्यों? क्योंकि टूरिज्म में नौकरी बहुत ज़्यादा बनते हैं, काम बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कि किसी भी टूरिस्ट स्पॉट पे छोटे-छोटे दुकानें होती हैं, टूरिस्ट गाइड होता है, रेस्टोरेंट होता है, ढाबा होता है, होटल होता है, लोग गिफ्ट शॉप बने होते हैं, लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ हैंडीक्राफ्ट का बनाकर लोगों को बेचते हैं जो टूरिस्ट खरीदते हैं। तो इससे एक लोकल इकोनॉमी तैयार होती है और इससे बहुत लोगों को कम पैसे में, कम इन्वेस्ट में, में काम मिलता है। इसलिए फोकस काफ़ी रखा गया है 80 के दशक से टूरिज्म इंडस्ट्री पर, और वहाँ पर कंसेशन दिए गए, टैक्स रिबेट दिया गया, लोन दिया गया पर्यटन से जुड़े जो कंपनियां हैं उनको, ताकि टूरिज्म को बढ़ावा मिले। और अगर आप पिछले 20 साल में देखें तो जो एफ्लुएंट यानी कि संपन्न मिडिल क्लास है, हमारे देश के संपन्न लोग हैं, वो सिर्फ देश भ्रमण में नहीं, लोग फॉरेन ट्रिप, फॉरेन टूर भी करने लगे और पूरे परिवार के साथ। शुरू में बैंकॉक, सिंगापुर और अब लंदन वगैरह भी लोग जाते हैं, दुबई, लंदन वगैरह सब घूमने जाते हैं जो रिच यानी कि एफ्लुएंट संपन्न परिवार हैं हमारे देश के। इसमें कितना खर्चा होता है?
एक अनुमान 2019 में बेन बोल के एक कंपनी है और गूगल ने मिलकर लगाया, 2018 का उन्होंने स्टडी किया कि कुल जो भारत के परिवार हैं उन्होंने लेजर ट्रैवल यानी कि घूमने फिरने में कितना पैसा खर्च किया, और वो है सत्तावन बिलियन डॉलर। ये रुपए में कितना होता है उससे उस पर आने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि वो कह रहे थे कि हर साल ये तेरह प्रतिशत के रेट से बढ़ेगा। अगर उनका कहना सही है तो 2019 में वो जाकर लगभग चौंसठ बिलियन डॉलर से ज़्यादा, लगभग साढ़े चौंसठ बिलियन डॉलर बन जाता और 2020 में भी वो तेरह परसेंट बढ़ जाता। लेकिन हम जानते हैं 2020 में क्या हुआ। 2020 में कोविड आ गया तो पर्यटन पूरा बंद हो गया, पूरा जो टूरिज्म इंडस्ट्री है वो पूरी की पूरी ठप हो गई है, लोग कहीं गए नहीं। पहले तो लॉकडाउन था और अब ज़्यादातर लोग जाना नहीं चाहते क्योंकि उनको लगता है कि टूरिस्ट स्पॉट में भीड़ में जाकर कहीं और खाना खाकर ट्रेन में, बस में, प्लेन में जाकर हमें Coronavirus हो सकता है, इसलिए नहीं जाएंगे। जा अगर सौ लोग रहे थे तो अब सिर्फ बीस ही जा रहे हैं घूमने फिरने के लिए। खैर, उससे क्या हुआ है कि हमें एक और चीज़ देखना पड़ेगा। एक तो टूरिज्म इंडस्ट्री ठप हो गई है, दूसरी तरफ एक और चीज़ है कि जो मंदी आई है हमारे देश में, उससे जो मिडिल क्लास की है उसकी आय कम हो गई है। तो जितना वो खर्च करती, अगर वो बढ़ाती भी, लेकिन इस साल वो पिछले साल की तुलना में कम करने वाली थी। अगर वो जाते भी कहीं, अगर मतलब कोविड के चलते डर भी नहीं होता, अगर जाते भी फिर भी वो मंदी के चलते कम खर्च करते। तो अगर पिछले साल साढ़े चौंसठ बिलियन डॉलर खर्च हुआ तो इस साल कितना होता? लगभग अट्ठावन बिलियन डॉलर खर्च होता अगर लोग छुट्टी पे जाते। क्यों मैं कह रहा हूं? क्योंकि रिसेशन के कारण लोगों की आय कम हो जाती। इस अट्ठावन बिलियन डॉलर को अगर मैं रुपए में कन्वर्ट कर दूं तो कितना होता है? होता है चार लाख तीस हजार करोड़ रुपए। चार लाख तीस हजार करोड़ रुपए ऐसा है जो खर्च हो सकता था टूरिज्म पर, लेकिन नहीं हुआ है। इसकी ये पैसा गया कहाँ पे? ये पैसा जो संपन्न एफ्लुएंट मिडिल क्लास है, जो घूमने फिरने जाते हैं, ज़्यादा खर्च करते हैं, उनका बैंक बैलेंस बढ़ गया है। आप देखिए कि लोग समझ नहीं रहे हैं कि कैसे बैंक बैलेंस बढ़ गया, क्योंकि वो गर्मियों में छुट्टी में जाते थे, वो दशहरा दिवाली में छुट्टी पे जाते थे, वो खर्चा ही नहीं हुआ इस साल, वो खर्चा नहीं हुआ और अचानक उनकी आय कम भी हो गई, तो वो देख रहे हैं अरे मेरा बैंक बैलेंस कैसे बढ़ गया, चलो जो मुझे टीवी नया लेना था वो ले ही लेता हूँ, फ्रिज खराब हो गया है, चलिए अब एक अच्छा सा डबल डोर वाला फ्रिज ले लेता हूँ, और जो गाड़ी को तो बदलना ही है, दस साल आने वाला है, अभी डिस्काउंट भी चल रहा है, तो डाउन पेमेंट कर देता हूँ क्योंकि बैलेंस है बैंक का। तो अचानक हम देख रहे हैं कि ये सब चीज़ें बिक रही हैं। इस समय ये पता नहीं चल रहा है कि कहाँ से पैसा आ रहा है, क्या आय बढ़ गई है या जो बचत हुआ है लोगों का छुट्टी पे ना जाने से उसका खर्चा है। क्योंकि आप देख लीजिए चार लाख तीस हजार करोड़ का अनुमानित, मैं कह रहा हूं, खर्च हो सकता था टूरिज्म पे, जो बैंक बैलेंस के तौर पर मिडिल क्लास के पॉकेट में चला गया है।
ये चार लाख तीस हजार करोड़ में से अगर मैं कह रहा हूं कि 20% टूरिज्म पे खर्च हो जाए, जैसे मैं कह रहा था कुछ लोग जा रहे हैं, तो भी 80% खर्च नहीं हो रहा है, वो लगभग साढ़े तीन लाख करोड़ है। यानी साढ़े तीन लाख करोड़ आराम से आप सोच सकते हैं कि लोगों का बैंक बैलेंस बढ़ गया है जो छुट्टी पे जाते हैं लेकिन नहीं गए हैं। इसका अगर 60% भी वो खर्च कर दे, 60% भी वो खर्च कर दे तो 2 लाख करोड़ से ज्यादा होता है। 2 लाख करोड़ आपको लगेगा कि ये कितना होता है। 2 लाख करोड़ मतलब जीडीपी का 1%। और अगर मैं टोटल ब्राउन और वाइट गुड्स जो होता है, जैसे कि आपका स्मार्टफोन हुआ, कंप्यूटर हुआ, लैपटॉप हुआ, fridge, TV, washing machine, microwave oven, इन सबको ले लूं तो हमारे देश में कुल ऐसी चीज़ों की बिक्री जो होती है वो ज़्यादा से ज़्यादा भी आप ले लेंगे तो 3 लाख करोड़ से ज़्यादा नहीं है। आईबीईएफ का जो प्रेडिक्शन था 2020 का वो 3 लाख करोड़ का था इन सब चीज़ों का। खैर वो तो हुआ नहीं क्योंकि 2020 में मंदी आ गई। फिर भी अगर 3 लाख करोड़ भी हम ले लें तो आप सोच लीजिए 2 लाख करोड़ उसके ऊपर ऐड हो गया तो वो 66% ऐड हो रहा है। यानी अगर हमारा जो कंजम्पशन, नॉर्मल खरीदारी इस इन चीज़ों की कम भी हो जाती तो ये जो एडिशनल छुट्टी पे जा ना जाने से जो बचत हुआ है वो पैसा इधर आ जाएगा। इसके चलते आप देख रहे हैं कि नवरात्रि से जो दशहरा तक का 10 दिन का पीरियड है वहाँ पर रिकॉर्ड सेल हुआ है। गाड़ियों की बिक्री रिकॉर्ड है, पहले कभी इतना नहीं हुआ। स्मार्टफोन की बिक्री रिकॉर्ड है, रेफ्रिजरेटर, एसी, इन सब चीज़ों की बिक्री बहुत तेज़ी से बढ़ी है। कुछ कुछ चीज़ों का तो ऐसा है कि बड़े टीवियों का स्टॉक ही खत्म हो गया है। लोग गए हैं खरीदना चाहते हैं लेकिन स्टॉक ही नहीं है। किसी ने नहीं सोचा था कि इतनी सारी बिक्री हो सकती है। ये पैसा लोग कह रहे हैं इसका मतलब है आय लोगों की फिर से वापस आ गई है, इकोनॉमी अच्छा कर रही है। जी नहीं, इसका एक बड़ा कारण सिर्फ ये है कि जो लोग छुट्टी पे जाते थे वो छुट्टी पे नहीं गई है। ये एक अजीब चीज़ है, सिर्फ छुट्टी पे ना जाके अगर वो 60% जो पैसा बचा रहे हैं उसको भी खर्च कर दे तो भी 2 लाख करोड़ का बिजनेस बनता है। आप सोच लीजिए बहुत सारा पैसा जा रहा है। इससे हमें कुछ नहीं पता चल रहा है कि इकोनॉमी पटरी पर आई है या नहीं। किन लोगों को फ़ायदा है? जो संपन्न मिडिल क्लास है उनकी बचत भी बढ़ रही है, साथ में वो नई चीज़ें भी खरीद रहे हैं। इसको क्या होता, वो खर्च कर देते थे, ट्रैवल पर खर्च कर देते थे, टिकट पर खर्च कर देते थे, होटल पे खर्च कर देते थे, कहीं पे जाकर छुट्टी पर खाने पीने पे खर्च कर देते थे। वो कुछ एक चीज़ उनके पास नहीं होता था उससे। साथ में बड़ी कंपनियां जो हैं, जो ये चीज़ें बेचती हैं, उनको भी इससे फ़ायदा है। जो टीवी बनाते हैं, फ्रिज बनाते हैं, वॉशिंग मशीन बनाते हैं, एसी तक बनाते हैं, इनको भी फ़ायदा हो रहा है। अजीब बात यह है कि इनमें से बहुत सारे मल्टीनेशनल कंपनी हैं, जैसे कि सैमसंग हुआ आपका, एलजी हो गया आपका, और डेल, एचपी जो कंप्यूटर बनाते हैं, इनको भी फ़ायदा बहुत ज़्यादा है इस वक्त। दूसरी तरफ देखिए क्या हो रहा है, FICCI का ही अप्रैल में एक रिपोर्ट था कि इस साल टूरिज्म और हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री जो है इसको पाँच लाख करोड़ का धक्का लगेगा और साथ में साढ़े तीन से चार करोड़ लोगों का जो काम का अवसर है, यानी नौकरी है या रोजगार का अवसर है, वो चला जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। तो एक और चीज़ आप देखिए, जो कंपनियां जो वाइट गुड्स बनाती हैं, टीवी, फ्रिज, फ़ोन वगैरह, वो ज़्यादातर कैपिटल इंटेंसिव होती है। वहाँ पे मशीन का रोल ज़्यादा होता है, लेबर का रोल कम होता है। यानी कि इन कंपनियों की बिक्री बढ़ने से भी जितनी नौकरियां बनेगी बढ़ेगी, उससे बहुत ज़्यादा तौर पे नौकरियां टूरिज्म इंडस्ट्री ठप होने से जाएगी। तो जो देखकर हमको लग रहा है कि इकोनॉमी वापस आ रही है, हो सकता है कोई ये बिल्कुल उसका उल्टा है। करोड़ों लोगों की का काम जा रहा है जो वापस नहीं आएगा और कुछ लोगों को काम मिल रहा है। जो एग्जीक्यूटिव मैनेजर वर्ग के लोग हैं उनको ज़्यादा पैसा मिल रहा है, मिडिल क्लास की बचत हो रही है, मिडिल क्लास चीज़ें खरीद भी रही है। तो एक तरीके से मिडिल क्लास को फ़ायदा, बड़ी कंपनियों को फ़ायदा जो ऐसी चीज़ें बेचती हैं, ई कॉमर्स साइट्स को फ़ायदा जो इन चीज़ों के लिए प्लेटफॉर्म है, और दूसरी तरफ जो निम्न वर्ग के गरीब लोग हैं जो टूरिज़्म पर डिपेंड करते हैं, पर्यटन पर डिपेंड करते हैं, चाहे वो कहीं पर ढाबा ढाबे का रसोईया हो या फाइव स्टार होटल का मैनेजर, कहीं पे वो रेलवे का कूली हो या किसी किले पर गाइड, सबका काम चला गया है। तो आप इससे देखिए कि अमीर और भी अमीर हो रहे हैं और गरीब और भी गरीब हो रहे हैं। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे अमीर गरीब में फासला बढ़ेगा। टूरिज्म सिर्फ एक चीज़ है। तो अगर आपको कोई व्हाट्सएप मैसेज करे या आपको कहे आपके दोस्त कि देखिए कि इतनी सारी चीज़ें बिक रही है, रिकॉर्ड बिक्री हो रही है चीज़ों की, इसका मतलब इकोनॉमी वापस आ गया है, कहाँ है ये सारे रिसेशन मंदी की बात जो तुम करते हो, तो ये वीडियो उनको ज़रूर शेयर कीजिएगा उनके साथ। क्यों? क्योंकि ताकि वो जो चीज़ इकोनॉमिस्ट उनको बताते नहीं हैं, जो चीज़ उनको समझने की ज़रूरत है, इकोनॉमी को बारीकी से समझने की ज़रूरत है, उस बारीकी से इकोनॉमी का वो खुद हिसाब किताब लगा पाएँ।